ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिंह राशि के बारे में। 4 मई सोमवार से लेकर 10 मई रविवार तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। 4 मई सोमवार से लेकर 7 मई गुरुवार तक का समय वैशाख मास के शुक्ल पक्ष का समय रहेगा। इसके बाद 8 मई से ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष का समय शुरू हो जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सिंह राशि वालों के लिए यह सप्ताह बेहद खास और शानदार है। शुरुआत करते हैं 4 मई सोमवार से। 4 मई सोमवार को द्वादशी तिथि रहेगी, उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र होगा, चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे, सूर्य का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बेहद खास और शानदार होने वाली है। इस दिन आपको बड़ी मात्रा में धन लाभ हो सकता है। यह समय आपके लिए बेहद खास है। आपकी धन संबंधी समस्याएं इस दिन दूर होने वाली हैं। इस दिन आपके स्वभाव में प्रैक्टिकल नेचर देखी जाएगी। आप चीजों को अच्छी तरह समझने वाले हैं। यह समय आपके धन की स्थिति को मजबूत करेगा और आपकी सेहत को भी बहुत अच्छा करने वाला है। इस समय में आपकी रुचि फैशन में, ग्लैमर में और रचनात्मक कार्यों में हो सकती है। आपका रुझान क्रिएटिविटी में रहेगा। इस दिन आपको अपने कामों में संतुलन प्राप्त होगा। आपका रुझान भौतिकता की तरफ रहेगा। आप में सकारात्मक प्रभाव इस दिन बढ़ने वाला है। दोस्तों, इस दिन आप अपने हर काम में पूरी तरह अप्रोच करेंगे। हर काम को शुरुआत से लेकर अंत तक पूरी तरह पूरे परफेक्शन से आप करने वाले हैं। भौतिक सुख सुविधाएं इस दिन आपको प्राप्त होंगी। अच्छी समझ से आप मुश्किल कामों को अपने लिए आसान बनाएंगे। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इस दिन आने वाली है। इस दिन आपकी आर्थिक स्थिति में बड़ा सुधार होगा। यह समय आपके पारिवारिक रिश्तों में भी मिठास भरने वाला है और आपके लॉन्ग टर्म रिश्ते अब बनने वाले हैं। दोस्तों, पुराने वाद विवाद दूर होते हुए दिखाई देंगे और इस समय में परिवार के सदस्यों का पूरा साथ मिलने वाला है। इस समय में आपको नए लोगों से भी मित्रता करनी पड़ेगी और ये नए लोग आपके बहुत काम आने वाले हैं। इस समय में आप किसी भी प्रकार से रिस्क लेना पसंद नहीं करेंगे। विपरीत परिस्थितियों में भी आप किसी भी प्रकार से नहीं घबराएंगे और मुश्किल स्थितियों को अपने लिए बेहद आसानी से आप आसान बनाने वाले हैं।
दोस्तों, इस समय में आप अच्छा रुपया पैसा कमा सकते हैं। घर बैठे भी आपके लिए नए रास्ते निकलेंगे। भौतिक इच्छाओं की पूर्ति होगी। आपके स्वभाव में मिलनसारी देखी जाएगी और आप सामाजिक कार्यों में भी रुचि लेंगे। इस दिन आपको म्यूजिक बहुत पसंद आने वाला है। आपका रुझान क्रिएटिव एक्टिविटीज़ में, आर्ट्स में, पोइट्री में, राइटिंग में, खाना बनाने में, इन चीज़ों में भी हो सकता है। नए काम करने से आपको प्रसन्नता मिलने वाली है, लेकिन आपका स्वभाव कुछ जिद्दी भी रहेगा, लेकिन आपका बोलचाल बहुत अच्छा होगा। दोस्तों, आप इस दिन अपने शत्रुओं को भी अपना बना लेंगे और आपके शत्रु भी आपके आगे घुटने टेक देंगे। दिन आपके लिए अति उत्तम बना हुआ है। सेहत बहुत अच्छी रहेगी, व्यापार में सफलता मिलेगी, नौकरी में आगे बढ़ने के रास्ते मिलेंगे। आपकी लव लाइफ बेहद खास रहेगी, पढ़ाई लिखाई में भी आपका मन लगेगा। बात करें पांच तारीख मंगलवार की, इस दिन त्रयोदशी तिथि रहेगी, हस्त नक्षत्र होगा। चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे। चंद्रमा का ही नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। दोस्तों, इस दिन आपको पुरानी बातों को सोचकर परेशान नहीं होना चाहिए। काम की अधिकता इस दिन बन सकती है। इस दिन आपको वायु विकार से बचना होगा। इस दिन आपको कुल मिलाकर शेष सभी मामलों में सफलता मिलते हुए दिखाई देगी। सेहत के मामलों में आपको सेहत में सुधार आते दिखेगा। बस आपको वायु विकार से बचना है और ठंडी चीजों का इस्तेमाल इस दिन ना करें। इस दिन आप में जिज्ञासा बढ़ेगी। इस दिन आपकी क्यूरियोसिटी बढ़ने वाली है। नए विचार आपके मन में आएंगे। सोच सकारात्मक रहेगी और आप अपने मन की बातों को एक्सप्रेस कर पाएंगे। इस दिन आप काफी लॉजिकल रहने वाले हैं और आप अपने दिमाग से बहुत सी समस्याओं का हल निकालने में कामयाब होंगे। अपने कामों को चलाने में कामयाब रहेंगे। इस दिन आपका स्वभाव भी मिलनसार रहेगा, लेकिन कुछ मामलों में इस दिन कंफ्यूजन की स्थिति बन सकती है। इस दिन आप बातचीत करके अपनी समस्याओं का हल निकाल सकते हैं। परिवार के साथ घुलने मिलने का प्रयास इस दिन करना चाहिए। इस दिन आपको अनावश्यक कामों की तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए और अपने फिजूल के खर्चों पर रोक लगानी चाहिए। इस दिन धन संबंधी समस्याएं दूर होंगी, धन की स्थिति मजबूत रहेगी। पैसा आने की संभावना है, लेकिन खर्च भी आपसे हो सकते हैं। दोस्तों, बात करें छह तारीख बुधवार की, इस दिन चतुर्दशी तिथि रहेगी। दिन में चित्रा नक्षत्र और शाम को स्वाति नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा तुला राशि से गोचर करेंगे। दिन में मंगल का नक्षत्र और सायंकाल में राहु का नक्षत्र रहने वाला है।
दोस्तों, यह दिन आपके लिए बहुत बेहतर है। इस दिन पूजा पाठ में, धर्म आध्यात्म में, गुप्त विद्याओं में आपकी रुचि बढ़ेगी और आपका रुझान साहित्य की ओर भी हो सकता है। यह समय आपके लिए बेहद खास होगा और तमाम तरह की भौतिक सुख सुविधाएं आपको प्राप्त होंगी। आप अपने परिवार के काम आने वाले हैं। पारिवारिक जिम्मेवारियों को आप बखूबी निभाएंगे और घर में नया सामान इस दिन आ सकता है। इस दिन आपको परिवार के लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए घर से निकलना भी पड़ सकता है। जोश पराक्रम बना रहेगा। मेहनत करने से आप पीछे नहीं हटेंगे। समय आपके लिए भाग्यशाली होगा। दोस्तों, बात करें सात तारीख गुरुवार की, इस दिन पूर्णिमा तिथि रहेगी। दिन में स्वाति नक्षत्र और शाम को विशाखा नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा तुला राशि से गोचर करेंगे। दिन में राहु का नक्षत्र और शाम को बृहस्पति का नक्षत्र रहने वाला है। सिंह राशि वालों, सुबह से ही आपके मन में बहुत सी नई इच्छाएं उत्पन्न होंगी और आप अपने कामों में रिस्क लेना पसंद करेंगे। इस दिन आपको जल्दबाजी से बचना है, सोच समझ कर ही फैसले लेने चाहिए। दिन के समय में सितारा थोड़ा कमजोर हो सकता है, लेकिन शाम के समय में बेहतरी वाला होगा। दोस्तों का साथ मिलेगा और भाई बहनों का साथ भी मिलेगा। यात्राओं से लाभ की प्राप्ति होगी और बच्चों के साथ रहना भी बेहद पसंद आएगा। आपकी लव लाइफ भी इस दिन खास रहेगी। बस आपको शाम के समय में खाने पीने का थोड़ा ख्याल रखना चाहिए। मौज मस्ती अधिक ना हो, इस बात का भी ख्याल रखें। दोस्तों, बात करें आठ तारीख शुक्रवार की, इस दिन प्रतिपदा तिथि रहेगी। दिन में विशाखा नक्षत्र और शाम को अनुराधा नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा वृश्चिक राशि से गोचर करेंगे। दिन में बृहस्पति का नक्षत्र और शाम को शनि का नक्षत्र रहने वाला है। दोस्तों, यह दिन आपको मिले जुले परिणाम देने वाला है। आठ तारीख शुक्रवार के दिन आपको किसी भी तरह से बड़े रिस्क नहीं लेने चाहिए। इस दिन आप बहुत अधिक संवेदनशील हो सकते हैं, लेकिन आपके मन में प्रसन्नता भी देखी जाएगी। आपको खुशी का आभास भी होगा। इस दिन आप परिवार के साथ रहना पसंद करेंगे। इस दिन आप नए कामों में अत्यधिक रुचि दिखाने वाले हैं। इस दिन आपको कुछ मामलों में अधिक इमोशनल होने से बचना चाहिए। दूसरों का आप अधिक ख्याल रखेंगे, अपने परिवार के लोगों का खास ख्याल रखेंगे और जिनसे आप प्रेम करते हैं उनके बारे में आप इस दिन अधिक सोच सकते हैं।
इस दिन आपको अपने कीमती समय को कीमती समझना होगा और अपनों को खुश करने के लिए अधिक खर्च करने से भी बचना होगा। कारोबार के लिए बड़े रिस्क, बड़े बदलाव इस दिन ना करें। सोच समझ कर संभल कर इस दिन आपको चलना चाहिए। बात करें 9 तारीख शनिवार की, इस दिन द्वितीया तिथि रहेगी। दिन में अनुराधा नक्षत्र, शाम को ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा वृश्चिक राशि से गोचर करेंगे। सुबह शनि का नक्षत्र और शाम को बुध का नक्षत्र रहने वाला है। सिंह राशि वालों, इस समय में पुराने उधार की वापसी होगी। पुरानी बीमारियों से छुटकारा मिलने की संभावना नजर आएगी। इसके अतिरिक्त रुका फंसा धन मिलने की संभावना प्रबल है। वाद विवाद में आपकी जीत होगी और शत्रुओं पर भी जीत दर्ज होगी। नए निवेश की कोई प्लानिंग हो सकती है और करियर को लेकर कोई बड़ा बदलाव हो सकता है। इस दिन आपको बहुत ज़्यादा भावुक नहीं होना चाहिए। छोटी छोटी बातों को अपने दिल पर ना लें। अपनों की गलतियों को नज़रअंदाज करें और अपनों को माफ़ करके चलें। इसके अतिरिक्त बड़े निवेश से इस दिन आपको बचना है। दिन के समय में सितारा कुछ कमजोर रहेगा, लेकिन शाम के समय में बेहतरी वाला होगा और शाम को आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलते हुए दिखाई देंगे। दोस्तों, बात करें 10 तारीख रविवार की, इस दिन तृतीया तिथि रहेगी। मूल नक्षत्र होगा। चंद्रमा धनु राशि से गोचर करेंगे, केतु का नक्षत्र रहने वाला है। सिंह राशि वालों, इस दिन आप ऊर्जा से भरपूर होंगे। आप में नई महत्वाकांक्षाएं देखी जाएंगी। आप में एक अलग सी सोच का विकास होगा। आप बहुत ज्यादा एम्बिशियस हो सकते हैं। आपकी संकल्प शक्ति भी बढ़ेगी। आप प्रभावशाली व्यक्तित्व नजर आएंगे। इस दिन लीडरशिप क्वालिटी आप में जनरेट होगी और आपको कई तरह से गुप्त रूप से भी मदद प्राप्त हो सकती है। एक्स्ट्रा इनकम इस दिन बन सकती है। लॉटरी द्वारा धन की प्राप्ति भी हो सकती है। इस दिन आप स्वतंत्र मानसिकता रखेंगे और एक आजाद व्यक्ति की तरह आप फैसले लेंगे। आपकी निर्णय लेने की क्षमता बहुत अच्छी होगी। लिए गए फैसलों में सफलता प्राप्त होगी। पारिवारिक स्थितियां इस दिन बहुत अच्छी रहेंगी। घर परिवार में सुख शांति दिखाई देगी। कारोबारिक स्थितियां भी बहुत अच्छी होंगी। आपकी लव लाइफ भी बेहतर रहेगी और हर प्रकार से सेहत भी बहुत अच्छी होगी। इस दिन आपको हर काम में सफलता मिलने वाली है और विशेष मान सम्मान की प्राप्ति होगी। अपने पिताजी से भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। हर तरीके से यह समय आपके लिए बलवान होगा। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।